नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel तैयारी GK पर। दोस्तों RRB NTPC 8 जनवरी 1st Shift का एग्जाम समाप्त हो चुका है और इस शिफ्ट में GK जीएस करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे वो सभी क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लाया हूं, तो बने रहे इस वीडियो में अंत तक। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्या पूछा गया था एग्जाम में, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। जो ज्ञानपीठ पुरस्कार होता है वो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, साक्षरता दर किस राज्य की सर्वाधिक है? तो ये किस राज्य की सर्वाधिक है साक्षरता दर? तो ये केरल राज्य का। राइट आंसर था केरल राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, मानवता के लिए गुलबेंकियन पुरस्कार किसे दिया जाएगा? तो ये किसे दिया जाएगा? ग्रेटा थनबर्ग को। राइट आंसर था ग्रेटा थनबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, भू आकृति विज्ञान का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो ये किसे माना जाता है? पेनल। राइट आंसर था पेनल। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, 8 मई 2020 को ईरान ने अपने मुद्रा रियाल का नाम बदलकर क्या रखा है? तो क्या रखा है? तोमान। ईरान ने अपने मुद्रा को बदलकर, जो मुद्रा था रियाल, उसका नाम बदलकर तोमान रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, सिरके की प्रकृति अम्लीय किसके कारण होती है? तो किसके कारण होती है? एसिटिक अम्ल। ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन आया था, सबको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, निम्नलिखित में से कौन उष्मा और विद्युत का सुचालक है? तो कौन होता है? ग्रेफाइट। ग्रेफाइट जो होता है ये उष्मा का, उष्मा का, उष्मा और विद्युत का सुचालक होता है। जो ग्रेफाइट होता है उष्मा का, उष्मा और विद्युत का सुचालक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, 2018 राष्ट्रमंडल खेल कहाँ पर हुए थे? तो ये कहाँ पर हुए थे? गोल्ड कास्ट। जो 2018 में राष्ट्रमंडल खेल खेले गए थे वो गोल्ड कास्ट में हुए थे। और ये गोल्ड कास्ट कहाँ पड़ता है? तो ये पड़ता है ऑस्ट्रेलिया में। और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा। ये भी आपको याद रखना है। हो सकता है अगले शिफ्ट में ऑस्ट्रेलिया की राजधानी भी पूछ सकता है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, पंडित भीमसेन जोशी किस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं? तो ये किस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं? हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, पानीपत का युद्ध कहाँ पर हुआ था? तो ये कहाँ पर हुआ था? जो पानीपत का युद्ध हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था हरियाणा में, पानीपत हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, उन्नीस सौ बानवे के रियो सम्मेलन को किस नाम से जानते हैं? तो किस नाम से जानते हैं? पृथ्वी सम्मेलन। जो उन्नीस सौ बानवे में रियो सम्मेलन हुआ था उसे पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, गांधी इरविन समझौता किस आंदोलन के तहत हुआ? तो ये किस आंदोलन के तहत हुआ था? सविनय अवज्ञा आंदोलन। आपका राइट आंसर था सविनय अवज्ञा आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बंगाल विभाजन के विरोध में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? तो ये कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? स्वदेशी आंदोलन। सही आंसर था आपका स्वदेशी आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विषाणु के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो विषाणु के अध्ययन को क्या कहते हैं? वायरोलॉजी। जो विषाणु के अध्ययन होते हैं उसे वायरोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Question number fifteen, my experiment with truth के लेखक कौन है? तो ये कौन है? Mohandas Karamchand Gandhi. My experiment with truth के लेखक मोहनदास करमचंद गांधी हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो ये आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Question number sixteen, India's first UNESCO heritage city, इसका सही आंसर क्या है? अहमदाबाद। जो India's first UNESCO heritage city है ये कहाँ पर स्थापित है? तो ये अहमदाबाद में स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, भारत के थल सेना प्रमुख कौन है? तो भारत के थल सेना प्रमुख कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे। जो मनोज मुकुंद नरवणे हैं ये भारत के थल सेना प्रमुख हैं और ये 28 नंबर के हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, वर्ष 2020 में रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किन्हें दिया गया था? तो ये किन्हें दिया गया था? इमैनुअल कारपेंटियर और जेनिफर डुडना को। ये दो वैज्ञानिक थे, इमैनुअल कारपेंटियर और जेनिफर डुडना को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, खाना बनाने में कौन सी गैस इस्तेमाल होती है? तो ये कौन सी गैस इस्तेमाल होती है? एलपीजी। और एलपीजी का फुल फॉर्म पूछ ले तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है। जो एलपीजी का फुल फॉर्म होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है। और एलपीजी ब्यूटेन प्लस मेथेन से मिलकर बना होता है। ब्यूटेन प्लस मेथेन गैस से मिलकर ये बना होता है। और इसमें एक, एक और होता है पेंटेन। ब्यूटेन, मेथेन और पेंटेन, ये तीनों से मिलकर एलपीजी गैस बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, समानता का अधिकार कौन से अनुच्छेद में है? तो ये कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद चौदह से अठारह। अनुच्छेद चौदह से अठारह में समानता का अधिकार बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, हाल ही में इराक के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये कौन बने हैं? मोहम्मद तौफीक अलावी।
मोहम्मद तौफीक अलावी ये इराक के नए प्रधानमंत्री बने हैं। तो फ्रेंड, इस शिफ्ट के इतने ही क्वेश्चन मिले हैं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.